स्वागत अब अच्छों आपका सेल स्टेडी के इस चैनल में और आज कि हम अपनी 19th vocabulary की वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं और हर वीडियो में अपने 5 वर्ड हम करते आ रहे हैं और अब तक हमने 18 वीडियो कर लिए अगर आपने इससे पहले की वीडियो नहीं देखी हैं तो एक वो कैलरी के नाम से ही मैंने प्लेइलिस्ट बना रहे हैं तो वहाँ पर जाके आप वह बाकी की सारी वीडियो यानि 18 वीडियो जो हैं वो आप देख सकते हैं तो भीना टाइम गवाए आज का पहला वर्ड है हम वो करते हैं पहला जो वर्ड है वो है लूशी डिटी लूशी डिटी क्लियर यहां पर आई होप साब लोगों कोई चीज समझा रही होगी मुझे तो कही न कहीं शक हो रहा है हाँ लूशी डिटी इसका मतलब होता है स्प लूशी नाम कोई लड़की का नाम है अगर आपने आपको पता ना हो ते एक मुवी है लूशी का क्या आई हो आई थिंक वही नाम है लूशी जो अपने ब्रेन का 100% यूज कर लेते हैं तो ऐसे एक मुवी आई होगी है आप देखना कभी बहुत अच्छी मुवी है वहाँ पर तो लूशी क्या है लूशी बहुत बहुत स्पस्टता से बात करती है बात करती है क्लियर यहाँ पर लूशी बहुत स्पस्टता से बात करती है क्या था कौन सा word था ये, lucidity, इसका मतलब क्या है, spasta, कैसे याद किया lucy से, example के तो हमने समझा, lucy बहुत spasta से बात करती है, okay, पहला word यहाँ पर खतम होता है, second, जो word है वो है, deterrent, clear, okay, इसका मतलब होता है, हतोत साहित करना, या फिर discourage कर देना, अतोत साहित करना, यानि discourage कर देना, यानि होंसला तोड़ देना और हम इसको याद करेंगे इस word को, date date का मतलब क्या होता है, तारीख टारीख, okay, date rent, rent का मतलब क्या होता है rent में ये वाला, ये वाला तो नहीं आएगा, दूसरा आद्धा नहीं आएगा, एक मिनिट मैं इसको rough कर देता हूँ, okay, date rent, rent, ये rent क्या होता है, किराया होता है, okay, अब example के तुरू हम इसको समझ लेते हैं, date rent की आते ही, date rent की आते ही गरीब, गरीब किरायदार, गरीब किरायदार, हतोत हतोत साहित हतोत हो गया, یعنی discourage हो गया, हतोत साहित हो गया, क्यончी उसको पता नहीं कहां से किरायदार और हो गया, क्योंकि lockdown चल रहे हैं, lockdown में बहुत बूरा हाल है, तो वो वैसे ही दर जाते हैं, discourage हो जाते हैं, date rent से हमने इसको याद किया, और हतोत साही तो हो गया या नि हो जाना या करना तो यहां पर इसका मीनिंग भी आ गया तो डिटरेंट के बाद हम अपने थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं थर्ड जो वर्ड है Assault ओके एक मिनट एक मिनट यह ऐसे नहीं है Assault एक मिनट मैं इसको रफ कर देता हूँ कुछ और रफ ना हो जाए ओके यह है Assault Assault कभी कभी ना हिंदी में समझ नहीं था लिगना कैसे होता इसको तो Assault Assault का मतलब है यहां पर आकर्मन करना और इस वर्ड को हम याद करेंगे ऐसा ऐसा Salt Assault का मतलब है यहां पर नमक Clear Assault Assault का मतलब होता है आकर्मन करना और हम इसको याद करेंगे Assault Example के तुरू हम इसको समझते है खाने में खाने में ऐसा सोल्ट खाते ही सैनिकों ने सैनिकों ने आकर्मन सैनिकों ने आकर्मन कर दिया खाने में कैसा ऐसा ही सोल्ट खाते ही क्या कर दिया आकर्मन कर दिया I know इस बात का कोई सेंस तो नहीं बनता बट बनाना पड़ेगा आपको यह वर्ड जो संबनने है अपने फॉर्थ वर्ड की तरफ चलते हैं फॉर्थ जो वर्ड है वो है फ्लाउंट फ्लाउंट ओके फॉर्थ जो वर्ड है वो है फ्लाउंट इसका मतलब होता है दिखावटी और हम इसको याद करेंगे फला फला आंट होता ना फलाना आदमी ने कहा फलाना व्यक्ती ने कहा फलाना फलाना बात कई तो वो वाली चीज़ है फलाउंट जिसका मतलब होता दिखावटी और हम इसको याद करने वाले हैं फला आंट से एक्जाम्बल के तो हम इसको समझते हैं देखे, आपके महले में एक ऐसा कुछ ऐसे कोई महीला रहती होगी जिसको आप आंटी आंटी कहते हैं तो वो बड़ी ही दिखावटी है उसका वहवार बहुत दिखावटी है तो अब आप वहाँ पर क्या कह रहे हो उनके बारे में बात करते हुए कह रहे हो कि फला आंट का वहवार बहुत दिखावटी है ऐसे आपने उसको बोल दिया फला आंट का वहवार आप लोग clear हो गया दिखावटी है okay flaunt को हमने याद किया है flaunt से clear fourth word के बाद हमारे इस वीडियो का जो last word है हम उसको कर लेते हैं यह है deluge deluge okay इसका मतलब होता है bad और हम इसको याद करने वाले है daily, daily यानि रोज, use daily, use यानि रोज इस्तमाल, okay daily, use से और इसका हम example के तरूँ समझते हैं example के तरूँ हम इसको समझेंगे पानी का पानी का daily use करने से daily use करने से दिल्ली में दिल्ली में बाढ़ आ गई बाढ़ आ गई clear पानी का daily use करने से daily use बाढ़ यहाँ पर दोनों ही आ जाते हैं में आपे meaning और plus की यहां पर आ जाती हैं ओके daily use करने से दिली में बाढ़ आगे मुझे पता है कि इस sentence का भी कोई meaning नहीं बन रहा बढ़ क्या करें आपको words तो करने पड़ेंगे तो एक तरीके से हसी मजाग के तोर पे यह चीज़े याद कर ले हो जाएंगी और हमने इसको याद किया date rent date rent की आते ही तारीक यानि किराए की आते ही गरीब किरायदार क्या हो जाता है हतोतसाइत यानि discourage हो जाता है assault का मतलब होता है आकर्मन करना और ऐसा salt यानि नमक ऐसा मतलब की खाने में ऐसा salt खाती है नि कोने आकरमन कर दिया फूर्थ जो वर्ड है वो है फ्लॉंट फ्लॉंट का मतलब होता दिखावटी धिंगे हांकना हमने इसको याद किया है फ्ला आंट से फ्ला आंट का वेवार क्या है भई बहुत दिखावटी है डेल्यूज जो लास्ट वर्ड हमने किया है डेल्यूज, डेल्यूज का मतलब होता है बाड और डेली यूज हमने इसको इससे याद किया है एक्जांपल के तुरू हमने इसको कैसे समझा कि पानी का डेली यूज करने से दिल्ली में बाड आ गई, clear हुआ तो अमीद करता हूँ कि आपको ये पांचों वर्ड समझ आ गए होंगे और इन वर्ड को मिला के टोटल 95 वर्ड हो गए होंगे और आप ये सारे वर्ड लिख भी रहे होंगे मैं ये कह रहा हूँ कि आप लोग ये सारे वर्ड अपनी बोकोपी के अंतर विद ट्रिक, विद मीनिंग, विद परनेशेशन आप सारी चीज़े ये लिखें ताकि आप लोगों की रिवीजन भी होती रहे पीडियाफ भी मिल जाएगी अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटिड ये पीडियाफ चाहिए तो टेलिग्राम का लिंक मैंने आप लोगों को प्रवाइड करवा रखा है डिस्क्रिप्शन बोक्स में जाकर आप जोइन कर लीजिए साथ ही साथ फेस्बुक के पेज का भी लिंक आप लोगों को प्रवाइड करवा रखा है वहाँ पर भी आप जाके like कर लीजे, join कर लीजे वहाँ पर आपके exam के point of view से बहुत सारी चीज़ें upload की जाती है अगर आप ये वीडियो पसंद आईए तो इसे क्या करें, like करें चैनल को क्या करेंगे, subscribe करेंगे और साथ इसाथ इन दोनों चीज़ों पर क्या कर सकते हैं इन दोनों चीज़ों के यानि चैनल और वीडियो को आप क्या कर सकते हैं, share कर सकते हैं और आपके एक share से, आपके एक like से बहुत जादा motivation मिलता है तो बस आज के लिए इतना है था, thank you for watching this video